हलो गाईज गैसे हैं आप अर्षा करता हूं अच्छे होंगे जो गाईज अपना और अपनी फैमले का ख्याल रखना और जिसने भी मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया प्लीज सब्सक्राइब माई चैनल फो लेटर शेयमा के वीडियो और आप मेरे टेलिग्राम चैनल क काफी अच्छी कमपनी है काफी स्ट्रोंक पोजिशन at present बिकोज इसका फ्रोफिट विडिक जो मैं बताऊंगा उससे पहले हम इसका मैक्सिमम देख लेथे गाईज इसका मैक्सिमम देखें तो किसा ही टाइम पर यह 200 रुपे के आसपास का शेयर उपास का काफी अच्छी क आज की बात करें तो 135 रुपे के आज पास आज ही गया था अगर इसके बाउन वीक लो और हाई की बात करें इसका बाउन वीक हाई है वो 185 है और लो है वो 85 रुपीज है वो भी मैं बताँगा उससे पहले हम इसके पीछे के रिजल्ट की बात करें तो कंपनी टोटली प्रोफिट में है एवन आटर लोगडाउन की कंडिशन थी उसके बाउजूद भी कंपनी ने डबल प्रोफिट लिया था फिर्स्ट क्वाटर में अगर कंपरेज़न करें लाक strong position है तो गाइज इसके dividend की बात करें तो अपने shareholder को timely dividend दिया और एक अच्छा खासा dividend दिया है चाहे 2018 की बात करें हम चाहे 19 की चाहे 20 की 33 रुपे dividend दिया है even share price है उसकी share price की value सिर्फ सवासो रुपे के आसपास है तो काफी अच्छी company है काफी strong position है profit के उससे देखें तो भी काफी better इसका profit है almost double profit इसने लिया था तो गाइज इसके अभी जो q2 का result उसकी बात कर लेते हैं तो गाइज यह q2 का result डिक्लेर हो चुका ज्योती left limited post consolidated pat of fees 62 56 करोड in q2 q2 में 62.56 करोड का इसको profit profit after tax उसको मिला है इसकी यह result की detail है यह आपको यह देखिए और इसको detail में पड़े तो company has reported total income of rupees 508.51 करोड during the period ended September 30 2022 as compared to rupees 436.93 करोड during the period ended June 30 2020 the company has posted net profit loss of rupees 62.56 करोड for the period ended September 30 2020 as against net profit loss of rupees 52.29 करोड for the period ended June 30 2020 company has reported EPS of the of rupees 1.74 for the period ended September 30 2020 as compared to rupees 1.42 for the period ended June 30 2020 so इसका यह profit जो इसका Q2 का profit है उसका history यह यह आपर यह detail आपको मिल जाएगी है यह देखिए detail है financial result अगर comparison करें यह comparison यह आपर यह जो Q2 का comparison है year on year यह comparison है यह आपर तो गैज काफी आज तक यह grow कर रहा है company और काफी strong position पर है अगर इसका अगर इसका year on year changes देखें तो totally growth पर है guys इसका percentage देखें EPS का वह EPS का जो changes है वह भी बारा percent increase हो रहा है अगर net profit देखें तो वह भी बारा percent से उपर increase हो रहा है तो काफी अच्छी company है काफी strong position है at present जो अगर इसको financially देखें तो so guys इसको try कर सकते है थोड़ा थोड़ा अभी condition ऐसी है कि इसको try किया जा सकता है so once again thank you so much for watching this video so please take care please like comment share and subscribe thank you take care